derasachasauda प्रमुख राम रहीम सिंह की मुंहबोली बेटी हनीप्रीत एक बार फिर विवादों में फंस गई है। हनीप्रीत से जुड़ा यह विवाद डेरे में बनाई जा रही उनकी रिहायश को लेकर खड़ा हुआ है। इस संबंध में दक्षिण-पश्चिम दिल्ली के महावीर एनक्लेव के रहने वाले 50 वर्षीय संजय झा द्वारा पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट में याचिका दायर की गई है। दरअसल डेरे में राम रहीम की रिहायश को गिराकर कलश के आकार की नई इमारत बनाई जा रही है। इस इमारत में हनीप्रीत रहेगी, लेकिन इमारत को कलश का आकार देने के चलते यह मामला हाईकोर्ट पहुंचा है। दायर याचिका के अनुसार कलश के आकार की इमारत बनाना हिन्दू भाईचारे की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाना है। हिन्दू पौराणिक कथाओं के अनुसार पवित्र कलश को सभी देवी-देवताओं का रूहानी निवास माना गया है। दायर याचिका में कहा गया है कि कलश आकार एक पवित्रता का प्रतीक है, लेकिन राम रहीम पर रेप और हत्या के दोष हैं। ऐसे में डेरा सिरसा में इमारत को कलश का आकार दिया जाना ठीक नहीं है। याचिका में इस प्रकार के बदलाव को सबूत नष्ट कराना भी करार दिया गया है, क्योंकि पुरानी इमारत अगस्त 2017 की पंचकुला हिंसा की साजिश रचने वालों के खिलाफ दर्ज एफआईआर का हिस्सा है। यह हिंसा पंचकुला की सीबीआई अदालत द्वारा डेरा मुखी Ram Rahim Singh को दोषी ठहराए जाने के बाद हुई थी। आरोप है कि इमारत का निर्माण डेरा सच्चा सौदा के ट्रस्ट बोर्ड की चेयरमैन हनीप्रीत उर्फ प्रियंका तनेजा ने अपनी रिहायश के लिए की है। याचिका में कलश के आकार के अवैध और विवादास्पद निर्माण को रोकने की मांग की गई है।